होगा कि भाजपा और कांग्रेस और सपा और बसपा कुछ विषय बड़े ऐसे होते हैं जिनको आप शोरगुल से भी टाल नहीं सकते। ये मानकर चलिए सर के नोएडा विकास प्राधिकरण उत्तर प्रदेश का सबसे विचित्र किंतु सत्य जीव जंतु प्रजाति का संस्थान है, ठीक, वैसा कोई नहीं। और मधुकर जी मेरी बात से सहमत होंगे, मैं थोड़ा कड़वा बोलता हूं। चीफ सेक्रेटरी कोई रहे, प्रमुख सचिव अवस्थापना औद्योगिक क्या क्या बड़े बड़े शब्द हैं हिंदी में है, वो कोई रहे, चेयरमैन नोएडा अथॉरिटी की मूछ नीचे कभी नहीं हुई। गुप्ता जी गलत तो नहीं कहा?
कि इनको लगाने वाले
बाकी सबकी चूड़ी सबने टाइट कर दी हो किसी ने। नोएडा अथॉरिटी के चेयरमैन से माई का लाल चीफ मिनिस्टर के अलावा बात कोई नहीं कर पाया।
देखिए तो वो तो उनसे पूछिए ना जो लगाने वाले हैं।
क्या ठीक, अरे ठीक है गुप्ता जी, ठीक है। मैंने मंत्रियों को रोते देखा अपने से पैंतीस साल में, बोले चेयरमैन फोन ही नहीं उठाता हमारा। क्या? इसलिए इस भ्रम से निकल जाओ कि नहीं वो मोहल्ला का जो आ, you, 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 youth wing का अध्यक्ष था वो नोएडा में जमीन अलाट करा दिया। ना ना ना, ये गलत फहमी मत रहो, वो कुछ नहीं होता वहां, मंत्री का फोन नहीं उठता। एक बात मैं एस एन सिंह से जरूर कहूंगा कि देखिए इन लोगों को बचाव कहां से मिलता है, ये लोग मनबड़ कैसे हो जाते हैं अधिकारी, उसका एक उदाहरण देता हूं। ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। लक्ष्मीकांत वाजपेयी अध्यक्ष थे भाजपा के, akhilesh yadav चीफ मिनिस्टर थे, रमा रमन रम रहे थे नोएडा में। कुछ लोग कहते थे आजीवन अध्यक्ष रहे, चेयरमैन रहेंगे नोएडा के। अब वो तो सपा वाले जाने भाई ऐसा क्या डील थी, लेकिन जो भी हो, भाजपा ने एक चार्जशीट जारी की, वाजपेयी जी गेट पर गए, इनने रमा रमन ने गेट बंद करा दिया, लेकिन वाजपेयी जी भी संघर्ष वाले आदमी थे, उनने हजार दो हजार आदमी इकट्ठा करके गेट पे धक्का मारना शुरू कर दिया, तो फिर गेट खोलना पड़ा। प्रदेश अध्यक्ष थे भाजपा के। एक चार्जशीट जारी की, वो चार्जशीट के बाद अगर उनकी ही गिरफ्तारी करा लिए होते तो भी धीमार बहु समझाई, बाकी तो डरते। अब तो आपकी सरकार थी, गिरफ्तारी कराओ। मेरी व्यक्तियों में रुचि नहीं, लेकिन जिसको आप हम भ्रष्ट माने और हम सरकार में आ जाए तो उसको तो जेल भेज ही देंगे, जान लीजिए। ये गोल मोल नेताओं को भाता मुझे नहीं भाता भैया। मुझे गंगा में खड़े होकर सब लोग कहो कि नहीं यादव सिंह के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना इसलिए जरूरी था, मैं फिर भी नहीं मानता। मैं ना, मैं एक ही धारणा मानता हूं जिसको यहां कहूंगा तो बड़ी बदमजगी हो जाएगी। लाल डायरी के लिए गए थे क्या सुप्रीम कोर्ट? ये काली डायरी के लिए गए थे।
गरीब के घर में ढाई किलो जीरा नहीं, गुप्ता जी, उसके घर में ढाई किलो हीरा निकल रहा। और एक बात मैं अधिकारियों से कहूँगा, जो लोग ऐसे प्राधिकरणों में नहीं रहे उनको भी सोचना चाहिए। आप लोग दुनिया की जांच की बात करते हुए सरकारी सेवा में है, अग्निहोत्री जी तो तुरंत फैसला चाहते हैं, अब जांच होगी पड़ता। अरे एक बात है, जो आदमी पचास हजार रुपया जिसकी तनख्वाह है और पचास करोड़ के वैभव में रह रहा, उससे कभी पूछते नहीं हो कि भाई तू कौन सा टकसाल खोल लिया है घर में, बताइए ना। डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर की तनख्वाह इस वक्त मेरे ख्याल से डेढ़ पौने दो लाख रुपया होनी चाहिए, होगी। गुप्ता जी, डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर का घर देखे आओ नोएडा में, और नोएडा प्राधिकरण के चपरासी का घर देखे आओ, तो भी समझ नहीं आता आप लोगों को। बोले ने कमेटी बना दी, कमेटी जांच करेगी, बनाएगी कमेटी। इस देश का बंटा ढार कर दिया कमेटियों ने। कमेटी बोले तो बचने का रास्ता, नब्बे फीसदी मामलों में यही है। संज्ञान लिया है और जांच कमेटी बैठाल दी। जब ऐसा वक्तव्य आ जाए सरकारों की ओर से, प्रशासन की ओर से, समझ लो गई भैंस पानी में। क्या अब बाबू लोग मैनेज कर लेंगे बस, या तो ऑन स्पॉट फैसला करिए। ये जो बात रोहित जी ने कही ना कि भाई ये आ, गिराया क्यों, गिराया इसी जो लिज, लिजलिजापन है ना प्रशासनिक स्तर पर, उससे क्षुब्ध होकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ध्वस्त करो। क्या? क्योंकि आप लोग क्या करते, अवर प्रमुख सचिव अवस्थापना के नेतृत्व में एक जांच कमेटी बैठाल दी गई है, है यही नहीं करते और गोलमोल कर देते, यही नहीं करते तो सुप्रीम कोर्ट ने आपके हाथ से बॉल ही छीन ली। क्योंकि पिछले अनुभव है ना ऐसे, मेरी बात कड़वी है लेकिन है सौ टका सच। या तो सिस्टम ही ऐसे चलता है। थाने में आपने मर्डर कर दिया, ये बात सारे नेताओं को पता होगी और गुप्ता जी को पता होगी, चूंकि अधिकारी रहे, नेता पैरवी करते इसलिए इन सबको पता होगी। मर्डर कर दिया, पुलिस में रिपोर्ट हो गई, बोले यार लखनऊ जाके किसी से देखो और सीबीसीआईडी में करवा दो। मैंने पूछा सीबीसीआईडी से क्या हो जाता है? बोले उसमें फिर सब सेट हो जाएगा। क्या सच्चाई नहीं है? है ना? इसका मतलब जांच कमेटियों का अस्तित्व तो ये है।
एक नोएडा में बड़े, ये नए लोगों को तो लोग जानते हैं, एक नोएडा में रोहित जी बहुत पुरानी बात है, एक सज्जन चेयरमैन साहब थे। अब लोग कहते कि वो उदार थे और सामाजिक न्याय में आस्था रखते थे, तो ताहिरा जी उन्होंने, ऐसा लोग कहते हैं, जनश्रुतियां हैं ऐसी कि उनके उस दौर में जो साइकिल का ठेके, पार्किंग का ठेकेदार था लड़का, वही वो था मिठाई एकत्रीकरण करने का जिम्मेदार व्यक्ति था। तो जब तक चार लड्डू वाले डिब्बे आते रहे या आधा किलो आई, ईमानदारी से देता रहा, भरोसा घनीभूत होता गया। एक बार देश के एक बहुत बड़े बिल्डर आए, बात तय हो गई, तो ज्यादा मिठाई आनी थी बड़े डिब्बों में बड़ी बड़ी। उस दिन वो बालक लेके गायब हो गया। बाद में वो बालक, गुप्ता जी, उत्तर प्रदेश विधानसभा का माननीय सदस्य बन गया जब कालांतर में, तो पांच सात सफारी निकलवाई एक ही रंग की है, और सबसे पहला दौरा किया नोएडा अथॉरिटी का। क्या बोलो भाई किधर है चेयरमैन साहब, बताओ विधायक जी आए हैं, ये सब नहीं सहेंगे बिल्कुल, किसानों के बारे में बिल्कुल व्यवस्था ठीक करिए और जनहित में कोई कंप्रोमाइज नहीं। क्या ऐसा चमत्कार और कहीं नहीं हो सकता दोस्त, यही हो सकता है। ये इसलिए संकट है। और जो ताहिरा हसन ने कहा कि भाई हाँ जांच करो, ऐसा करो, बाराबंकी में करवाल हो जाएगी जांच, एटा इटावा में हो जाएगी, हालांकि इटावा बड़ा संवेदनशील शहर है, फिर भी हो जाएगी। नोएडा में आपको पता है गर्दनें कौन है, किसकी है, ये समस्या है। मुंबई में दो बिल्डिंग गिराई गई थी, उनका इतना टीवी पर प्रचलन नहीं हुआ, लेकिन दो सुप्रीम आदेश, कोर्ट के आदेश से गिराई गई। क्या मुंबई में अवैध निर्माण बंद हो गया? नहीं। इस ट्विन टावर के बाद भी नहीं बंद होगा, क्योंकि कोर्ट ने अपना डिस्प्लेजर शो कर दिया। लेकिन हम लोगों की चमड़ी इतनी मोटी है कि हम अपने बाप के डिस, डिस्प्लेजर्स की परवाह नहीं करते, कोर्ट के डिस्प्लेजर की क्या परवाह करेंगे। गिरा दिया, गिरा दो, फर्क किस पर पड़ रहा है भी? क्या किसी चेयरमैन की सेहत पर फर्क पड़ रहा है? ये गिर गया, गिर जाए।
क्या इस किस पर फर्क पड़ा? और एक आखिरी बात कह के समाप्त कर दूंगा, लोगों को अभी ये भ्रम है कि बिल्डर का आर्थिक नुकसान हो जाता है। मैं इस पर एक छोटी सी बात कह के समाप्त कर दूंगा कि ताहिरा जी, आ, होता क्या है, आपने एक हजार करोड़ या पांच सौ करोड़ रुपया ठग लिया, ठीक, हम्म, उसके बाद आपके खिलाफ रिपोर्ट हो गई, ठीक, जांच की प्रक्रिया शुरू हो गई, पांच साल जांच चली, फिर उसके बाद मुकदमा दर्ज हो गया, ठीक, दस साल मुकदमा चला, पंद्रह साल हो गए, पांच सौ करोड़ रुपए आपने पंद्रह साल यूज कर लिए, दस फीसदी के हिसाब से नॉर्मल ग्रोथ पैसे में दस फीसदी एनुअल की ग्रोथ के हिसाब से वो हो गया डेढ़ हजार करोड़ पंद्रह साल बाद। क्या अगर दुर्भाग्य से आपके खिलाफ भी फैसला आ गया तो दे देंगे पैसा, अव्वल तो आता नहीं। इसलिए ये भ्रम निकाल दीजिए कि बिल्डर को नुकसान हो जाता है, इसको तो बिल्डर का अपना पैसा थोड़ी ना है, पैसा तो जनता ही का है। बिल्डर ने, किस बिल्डर ने अपना खेत बेच के प्रोजेक्ट शुरू किया है? और मैंने ऐसे बिल्डर देखे, ये बात आ, सुन के शायद जिनका अंतःकरण पवित्र होगा उनको धक्का पहुंचेगा। गुप्ता जी, ऐसे बिल्डर देखे जिन्होंने इस बात का पैसा दिया कि आप जेल भिजवा दो। बोले क्यों? अरे बोले दुनिया का आदमी बवाल काटे हुए वसूली के लिए, क्या, और मेरे खाते फ्रीज करा दो, क्या मैंने पैसा सब निकाल लिया है खातों से, अब किसी में दस हजार है, किसी में बीस हजार, फ्रीज करा दो, क्या। अब गवर्नमेंट स्कूल का टीचर, सरकारी अस्पताल में डॉक्टर, कंपाउंडर, जिन्होंने लोन लेके बैंक से और मकान बुक कराया, वो सड़कों पर घूम रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। बिल्डर का कर्मचारी कह रहा कि जेल में सारे खाते बंद, कहां से दे दें? क्या अदालत कहती है कि खाते फ्रिज मत करो, इनके छोड़ खोल दे। उनका वकील कहता ना हुजूर आपको मेरी कसम अभी चलने दो। और हम लोग समझते हैं बिल्डर के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। मैंने इस नोएडा में ऐसे ऐसे बिल्डर देखे जो प्रयास करके जेल गए, और जेल, एस एन सिंह साहब आप तो पत्रकार रहे, आप जानते हैं, 500 करोड़ का घोटाला करने वाला जब जेल जाएगा और जब उसकी आने की सूचना जेल पहुंचती है ना गुप्ता जी, तो सिया राम में सब जग जानी, करहु प्रणाम जोर जुग पानी, जेल का पूरा स्टाफ मुदित मन होकर नृत्य करने लगता है कि अब आया है असली।
500 करोड़ के भ्रष्टाचार का मतलब होता है लाख रुपया रोज का खर्चा करेगा जेल में। क्या जेलर से लेके नीचे होमगार्ड तक सब मौज में। बिल्डर का क्या नुकसान है? वो थाली लेके वहाँ लाइन में नहीं लगता ना, वहाँ का खाना खाता है। और बायर्स को बता देता है प्रशासन, सरकार, सिस्टम, जेलर बिल्डर को जेल भेज दिया। अरे बिल्डर तो खुद घूम रहा था जेल जाने को यार। अब बिल्डर को आप ढूंढ नहीं सकते, अप्रोच नहीं कर सकते, बिल्डर के बच्चे मौज ले रहे हैं। यहां से सोचना पड़ेगा। ये लाखों लोगों की पीड़ा का प्रश्न है। बैंक से लोन लिया, किस्त जाना शुरू हो गई, मकान का पता नहीं। उन लोगों की दशा सोचिए। गोद में छोटे बच्चे लिए लड़कियाँ आती हैं धरना देने, प्रदर्शन करने, क्योंकि उनके जीवन का सब कुछ दांव पर लगा है। इन धूर्त बिल्डर, करप्ट ब्यूरोक्रेट और करप्ट पॉलिटिशियंस के नेक्सस के चलते। किसी भी व्यवस्था को यह त्रिगुट नहीं मानता, किसी कानून को व्यवहारिक तौर पर धरातल पर नहीं उतरने देता है। अच्छे अच्छे, और आप बहुत ताकतवर हैं अगर, तो आपको एक फ्लैट दे देगा ताहिरा जी, कहेगा आप बाकी से मतलब मत रखो, आप पीछे हट जाओ, आप अपना फ्लैट ले लो। मैंने उन लोगों की पीड़ाओं को सुना है, मैंने उनकी आंख से निकलते आंसू के नीचे अपनी हथेली रखी है। मुझे ऐसे ऐसे नौजवान पति पत्नी मिले आकर जिन्होंने कहा कि हम सुसाइड कर लेंगे, कोई रास्ता नहीं। ये वो पीड़ा है, ये उस पीड़ा का शोक गीत है। और अगर इसके बाद भी नहीं सुधार हुआ तो मैं बहुत भारी मन से कहूंगा, फिर अदालतें क्या कर सकती हैं? जो सब कुछ सर्वोच्च कर सकती थी वो कर दिया अदालत ने। अब हमारी आदमीयत कसौटी पर है कि हम आदमी हैं या नहीं। अदालत को जो कर सकती थी उससे ज्यादा कर दिया। हम आदमी हैं कि नहीं, ये हमको तय करना होगा। उसकी गवाही से ये तय होगा कि हिंदुस्तान में नोएडा जैसे शहरों का भविष्य क्या होगा।